स्लेबस क्या है। अगर जानकारी रहेगी तो थोड़ा पढ़ भी लेंगे खुद से भी और कहीं से ढूंढ के इंटरनेट से, नहीं तो हम इस वीडियो पे मतलब इस चैनल पे आपको mulvidhi के बहुत सारे चैप्टर पढ़ा देंगे। तो पहले स्लेबस तो पता हो जाए ताकि पेपर में हम mulvidhi से क्वेश्चन कर तो लें। संविधान तो जनरली पता हो जाता है सबको, samanyagyan पता हो जाता है, लेकिन mulvidhi को केवल mulvidhi से और आईपीसी के धाराओं के नाम से ही जानते रहते हैं। वास्तव में क्लियर ही नहीं होता। आप किसी से भी जो तैयारी ढेर सारे लोग करते रहते हैं, आप उनसे पूछोगे mulvidhi में क्या क्या है तो कोई बता ही नहीं पाता है। चलिए देख लेते हैं mulvidhi का मोटा मोटा स्लेबस क्या है और आपको क्या क्या पढ़ना है। तो पहली बात तो mulvidhi में आपको पढ़ना है महिलाओं, बच्चों, अनुसूचित जाति के सदस्यों आदि को संरक्षण देने के संबंध में जो विविध प्रावधान किए गए हैं भारत में, विधिक, संवैधानिक, मतलब कि जो संविधान में वर्णित है या फिर जो संसद ने खुद बनाए हैं, ऐसे जो विभिन्न प्रावधान महिलाओं से, बच्चों के, अनुसूचित जातियों के सदस्यों को संरक्षण देने के लिए जो प्रावधान बनाए गए उन प्रावधानों को आपको पढ़ना है। जैसे कि संविधान में अनुसूचित जाति आयोग है, ऐसे ही बच्चों के संरक्षण के लिए, महिलाओं के संरक्षण के लिए बहुत आयोग बनाए गए हैं। तो उनके बारे में आपको पढ़ना है कि वो कब स्थापित हुए थे, वो क्या कार्य कर सकते हैं, उनकी शक्तियाँ क्या-क्या हैं, और उनका मुख्यालय कहाँ है, तो ये आपको देखना है। और आगे अगर आप देखना है, आगे आपको यातायात नियम, मोटर वाहन अधिनियम जो 2019 अभी पारित हुआ है, अभी आप थोड़ा थोड़े दिन पहले सुने होंगे जो 2019 का मोटर अधिनियम आया था, उसके तहत अचानक से अचानक से चालान का, लाइसेंस का रेट बढ़ गया था। थोड़ा सा आपका चल, आप हेलमेट नहीं लगाए हैं, पता चला कि एक हज़ार रुपये का फ़ाइन, कहीं कहीं दस हज़ार रुपये का फ़ाइन, ऐसे मोटर गाड़ी का अगर कागज़ नहीं है तो पाँच हज़ार रुपये का फ़ाइन। ये आप 2019 में मतलब ये नियम लाया गया था, 2020 में पूरी तरह फॉलो किया गया था, 19-20 में। तो ये जब आया था तो आप भी उसके शिकार हुए होंगे या फिर आप सुने होंगे। तो ये जो 2019 का यातायात अधिनियम आया था, इसको आपको ये गूगल पे भी मिल जाएगा, नहीं तो हम इस, इस चैनल पे अभी आपको इसके बारे में बताएंगे। अभी तो मैं केवल आपको बता रहा हूँ कि इसको आपको पढ़ना ही आपके स्लेबस में है और इस चैनल पे इसके वीडियो बनाए जाएंगे। तो अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको यहाँ से बहुत जानकारी मिलेगी। और अगला जो हमारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम दो हज़ार उन्नीस सौ छियासी है, इसको भी हमें पढ़ना है। पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए 1986 में एक अधिनियम पारित किया गया था। ध्यान दीजिएगा, जो संविधान में वर्णित होता है उसे संवैधानिक कहते हैं, जो संविधान में वर्णित नहीं होता है उसके लिए अधिनियम पारित करके भारत सरकार एक कानून बना देती है, तो वो अधिनियम है। तो ये पर्यावरण को संरक्षण देने के लिए 1986 में अधिनियम पारित किया गया था और ये तभी से लागू किया गया, तभी से चला आ रहा है। तो इसको भी आपको पढ़ना होगा कि इस अधिनियम के तहत कितने प्रतिशत भाग पे वन होना चाहिए, कहाँ कहाँ कौन से वन, कहाँ कहाँ किस प्रकार के वन अधिक हैं और वनों को काटने पर क्या प्रावधान सरकार ने कर रखे हैं, ये सब जानकारी आपको होने चाहिए। और अगला वन्य जीव संरक्षण अधिनियम जो उन्नीस सौ बहत्तर पारित हुआ है, इसके तहत क्या प्रावधान है, किसको किसको संरक्षित किया गया है, कहाँ कहाँ से कौन से आरक्षित क्षेत्र हैं, अगर इन क्षेत्रों में हमने अतिक्रमण किया या फिर कुछ नुकसान पहुँचाया तो हमें क्या दंड प्रावधान हो सकते हैं, पुलिस के पास कितनी पावर है इन क्षेत्रों में संरक्षण करने के लिए, ये सब आपको पढ़ने पड़ेंगे यहाँ से। अगला मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे, ये तो आप जनरली सुने होंगे, बहुत सारे आपके अगल बगल के लोग इसके सदस्य भी होंगे। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम ये उन्नीस सौ तिरानवे में पारित हुआ था, मानव के अधिकारों के हनन के लिए, जैसे कि आ, कहीं अस्पतालों में महिलाओं या पुरुषों के साथ भेदभाव हो रहा है या फिर उनको अच्छे से दवाई नहीं दी जा रही है, जेलों में महिलाओं या पुरुषों को सही ढंग से रखा नहीं जा रहा है, उनसे ज़्यादा काम करवाया जा रहा है, भोजन कम दिया जा रहा है, ऐसे कहीं भी मानव गरिमा का हनन हो रहा है तो उनसे संबंधित जो प्रावधान है, क्या-क्या नियम है, क्या-क्या किया जा सकता है, ये संस्था क्या-क्या कर सकती है, इस संस्था के सदस्यों को निर्वाचन चुनाव कौन करता है, नियुक्ति कौन करता है, हटाया कैसे जा सकता है, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। आगे थोड़ा सा और देख लेते हैं। सूचना का अधिकार 2005 जो पारित हुआ था, ये भी आप इस कभी कभी क्वेश्चन ही आ जाता है कि मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था, सूचना का अधिकार संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था, ये सब जनरली चीज़ें आप तो यहाँ पर भी देख लेते हो, लेकिन इनसे अंदर से क्वेश्चन आता है कि इस अधिनियम के तहत सूचना का अधिकार आरटीआई, आप सुने होंगे आरटीआई के बारे में, किसी की भी सूचना, किसी भी सरकारी अधिकारी की सूचना आप मांग सकते हो। तो ये अधिनियम कब पारित हुआ था, इसमें कितनी पावर है, ये क्या-क्या कर सकता है, इसके सदस्यों की नियुक्ति का कौन करता है, कैसे नियुक्ति होती है, क्या प्रावधान है इसके लिए, तो जनरली आपको पढ़ना पड़ेगा। ये गूगल पे मिल जाएगा जनरली, लेकिन इस पे, इस चैनल पे इसके वीडियो भी बनेंगे, आप वहाँ से भी इसको पढ़ सकते हो। मेरा कहने का मतलब ये है कि अगर आप मूल अधिक, मूल विधि की तैयारी कर रहे हो तो अच्छे से करो, ताकि mulvidhi से जो क्वेश्चन है वो आपसे गड़बड़ ना हो। जैसे आयकर अधिनियम जो टैक्स लगता है उन्नीस सौ इकसठ का तक चला आ रहा है, उसके अंतर्गत क्या प्रावधान है, कैसे नियुक्ति होती है। भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम जो उन्नीस सौ अट्ठासी का है, कम से कम ये सन तो आप यहीं से याद कर लेना, ये कम से कम यहीं से पूछ लेता है कि इसकी नियुक्ति कब हुई थी, इसकी स्थापना कब हुई थी। तो भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम कब आया है, उन्नीस सौ अट्ठासी से आया है, इसको भी जानते रहिएगा। इसमें क्या प्रावधान है, भ्रष्टाचार करने पर, पकड़े जाने पर क्या क्या प्रावधान है, कहाँ से किसकी सदस्यता समाप्त की जा सकती है, इसके लोगों की नियुक्ति कैसे होती है, ये सब चीज़ें यहाँ पर आपको पढ़ना पड़ेगा। राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ अस्सी, लोगों की सुरक्षा, राष्ट्र की सुरक्षा के अधिनियम, उसके तहत अगर आप विद्रोह कर रहे हो तब आपके ऊपर क्या सजा के प्रावधान होगी, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। आगे देख लेते हैं आईटी अपराध। आईटी अपराध मतलब समझते हो, आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मतलब कंप्यूटर से संबंधित आईटी अपराध जो होते हैं, मतलब कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से संबंधित जो साइबर अपराध होते हैं, जो धोखाधड़ी होती है, जो हैकिंग होती है, अगर ऐसी गलतियां आप कर रहे हो तो आपके लिए क्या प्रावधान है इस आयोग में, मतलब अगर इसके लिए जो सदस्यों की नियुक्ति होती है उनका कार्यकाल कितना होता है, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। खासकर यहाँ से क्वेश्चन ये आते हैं कि अगर इसमें आप पकड़े जाओगे तो कितना जेल कितने समय के और कितने ऊपर से टैक्स मतलब पैसा कितना आपको भरना पड़ सकता है, मतलब क्या क्या प्रावधान है, ये सब आपको आईटी अधिनियम पढ़ना पड़ेगा। साइबर अपराध अधिनियम जो 2000 का पारित हुआ था, इसको भी आपको पढ़ना पड़ेगा। जनहित याचिका पीआईएल आप सुने होंगे, पीआईएल भारत में इसका शुरुआत पीएन भगवती ने किया था, एक न्यायाधीश थे सर्वोच्च न्यायालय में, उन्होंने शुरू किया था कि किसी के खिलाफ भी कोई भी वकील आई पीआईएल डालकर उसके खिलाफ जनहित याचिका जारी कर सकता है, तो कोर्ट में जनहित याचिका भेजा जाता है। तो जनहित याचिका के तहत किसी के खिलाफ भी अपील किया जा सकता है, तो इसको आप जरूर पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। जनहित याचिका के प्रावधान क्या हैं, कब शुरू किया गया था, इसमें क्या कर सकते हो आप, तो ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। अगला महत्वपूर्ण न्यायिक निर्णय, मतलब सर्वोच्च न्यायालय ने जो जो बहुत महत्वपूर्ण न्याय निर्णय दिए हैं, जैसे आपने सुना होगा केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, मिनर्वा मिल्स बनाम, तो ऐसे पंजाब और केरल राज्यों से संबंधित बहुत सारे महत्वपूर्ण न्यायिक निर्णय दिए गए हैं। जैसे अभी तीन तलाक का मुद्दा आया था, उससे संबंधित जम्मू कश्मीर 370 का धारा का, ऐसे बहुत सारे महत्वपूर्ण निर्णय दिए गए हैं, उनको आपको पढ़ना पड़ेगा। उनसे क्वेश्चन आ सकते हैं, कब आया था, किसके खिलाफ क्या था, तो ये सब जनरली जाना। भूमि सुधार अधिनियम जो 1950 भारत सरकार लाई थी, जिसके तहत भूमि का बंटवारा हुआ था, लोगों को गरीब जमींदारों से ज़मीन लेकर लोगों को दिया गया था, तो ये सब चीज़ें आपको पढ़ना पड़ेगा। भूमि सुधार अधिनियम 1950। और कुछ भी है, जैसे भूमि अधिग्रहण अधिनियम 2013 के तहत सरकार ने भूमि अधिग्रहण किया था, तो ये भी आपको पढ़ना पड़ेगा। हालांकि ये सब किताबों में भी मिल जाएंगी और इसके कुछ प्रावधान आपको गूगल पे भी मिल जाएंगे, सभी तो मुश्किल है लेकिन कुछ मिल जाएंगे। और भू राजस्व संबंधी कानून जो दो उन्नीस सौ एक का ही चला आ रहा है अंग्रेजों के समय का, उससे भी क्वेश्चन आ सकते हैं, क्योंकि अभी बहुत सारी चीज़ें हम पुराना ही लेकर चल रहे हैं। जैसे पुलिस कानून हम 1861 का जो अंग्रेजों के समय में चल रहा था वही लेकर आज भी यूज किया जा रहा है। तो ऐसे बहुत सारे प्रावधान हैं जो हमें पढ़ना है। तो ये जो mulvidhi में मोटे-मोटे जो चैप्टर हैं, इतना तो कम से कम आपको तैयार ही करना होगा। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं तो इसको आप ध्यान से पढ़िएगा। तो ये वीडियो आप देख लिए तो आपको बहुत सारा जानकारी हो जाएगा। अगला वीडियो जो अपलोड करेंगे तो उसमें हम आपको बता देंगे कि संविधान में आपको मोटा-मोटा क्या पढ़ना है, संविधान में क्या-क्या पूछा जाएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब भी करिएगा और शेयर भी ज़रूर करिएगा और पढ़ाई करते रहिएगा। और इस चैनल पर आपको इस mulvidhi से बहुत संबंधित बहुत सारे वीडियो और भी मिलेंगे, तो आप पढ़ते रहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।